Hello friends, Madhumita little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूं। आज मैं जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ देखने में जितना ही सुंदर है, खाने में उतना ही टेस्टी है। ये वाला जो snacks यानी ये वाला जो बिस्किट है ऊपर बहुत बढ़िया सा crispy होता है और अंदर सॉफ्ट होता है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी होगा। आज मैं शेयर कर रही हूँ ताल से बना हुआ बहुत बढ़िया सा एक ये snacks का रेसिपी। सीजन में एक बार मिलता है ये वाला फल, किस तरीके से बनाना है, ताल का पाल्प कैसे निकालना है वो भी मैंने इस रेसिपी में खास तरीका से दिखाऊंगी। अगर आपके पास ताल नहीं है तो किस तरीके से बनाएंगे वो भी मैंने इस रेसिपी में बताएंगे। लेकिन ताल से बनाए ऐसा फिर दूसरा कोई फ्रूट से बनाए, खाने में बहुत ही ये वाला रेसिपी टेस्टी होता है। चलो फिर ये बढ़िया सा रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने ये वाला रेसिपी बनाने के लिए यूज़ कर रही हूँ ये ताल फल। कोई कोई लोग को तो बहुत अच्छी तरह से पता है, अगर जिसको पता नहीं है वो भी मैंने दिखाते हो। ये सीजन में मिलता है, मतलब ये बारिश के मौसम में मिलता है ये ताल फल। तो ये ताल जब मार्केट से खरीदेंगे तब देखना ये थोड़ा सा पक्का होना है, मतलब अच्छी तरह से नरम होना है। आप देखिए इसका पाल किस तरह से निकालना है। तो पहले ऊपर का जो ये वाला हिस्सा है वो हटा देती है और इसका छिलका निकाल लेते हैं। लेकिन ताल को थोड़ा सा सॉफ्ट होना है। अगर बढ़िया सा सॉफ्ट ताल होगा तो ये आसानी से पाल्प निकल जाएगा। तो देखिए मैंने ऊपर का छिलका पूरा हटा दिया। अब इसको थोड़ा सा पानी डाल के सॉफ्ट कर लेते हैं। ज़्यादा नहीं है, थोड़ा पानी डालती हूँ मैंने और थोड़ा सा हाथों की हेल्प से इसको मैश कर लेती हूँ। बहुत आसानी से इसका पल्प निकल जाएगा। अगर ताल नहीं मिलेगा तो किस तरीके से बनाएंगे वो भी मैंने बताती हूँ। तो देखिए मैंने अच्छी तरह से इस ताल को सॉफ्ट कर लिया। अब इस तरीके का ग्रेटर की हेल्प से मैंने इसका पल्प निकालूंगी। ये वाला ग्रेटर तो सबको घर में अवेलेबल होता है। अगर बारीक वाला जो होता है वो भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा बड़ा वाला यूज कर रही हूँ ताकि इसका पल्प आसानी से निकल जाएगा, टाइम ज़्यादा बिल्कुल ही नहीं लगेगा। तो इस तरीके से मैंने घिस रही हूँ तो देखिए इसका पल्प कितना बढ़िया सा निकल आ रही है। पाँच मिनट में ये बढ़िया सा पल्प निकल आ जाएगा। आप चाहे तो बेम्बू का जो टोकरी होता है ना उससे भी बना सकते हैं। बेम्बू का टोकरी में भी बहुत आसानी से ताल पाल्प निकल जाएगा। तो देखिए मैंने इस तरीके का ताल पाल्प निकाल लिया। एक कप है ये ताल पाल्प। तो एक कप ताल पाल्प को मैंने कढ़ाई में डाल, एक कप ताल पाल्प के लिए मैंने डाल रही हूँ आधा कप जैसा चीनी, क्योंकि ये वाला जो नाश्ता बनेगा थोड़ा सा मीठा होता है। अगर फीका खाना पसंद करते हैं तो चीनी का क्वांटिटी कम कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा नमक डाल दिया। अभी इसको बढ़िया सा पकाएंगे, चीनी भी मेल्ट होते जाएगा और ये थोड़ा सा गीला भी होगा। लेकिन ताल पाल को ज़रूर अच्छी तरह से पकाना है। अगर इसको कच्चा यूज करेंगे तो क्या होगा, ये छिपक जाएगा, मतलब बढ़िया सा इसका टेस्ट भी नहीं है अगर खाने के टाइम मुंह में छिपकेगा। तो इसीलिए ज़रूर पाँच सात मिनट इसको अच्छी तरह से पका ले। देखिए बढ़िया से इसमें उबाल आ रही है, मतलब ये अच्छी तरह से पक गया।
अब इसके साथ मिलाएँगे दूध। तो देखिए मैंने यहाँ पे आधा कप जैसा दूध डाल रही हूँ। आप चाहे तो पानी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ज़रूर अच्छी तरह से पहले ताल पाल को पका लेना है, उसके बाद पानी या दूध डाल सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा पका लेते हैं और दूध को भी थोड़ा सा बॉयल आने के लिए रख देते हैं। ये थोड़ा सा गीला भी हो जाएगा। तो देखिए इसका कंसिस्टेंसी इस तरीके का है। अब इसके साथ मिलाती हूँ मैंने एक कप रवा। एक कप ताल पाल्प यूज किया था, उसी हिसाब से मैंने एक कप रवा यानी सूजी मिला दिया। अब इसको बढ़िया सा एक डो बनाना है। धीरे धीरे इसको पकाना भी है ताकि ये जो सूजी है बढ़िया सा पक जाएगा और ये पाल्प के साथ मिक्स हो जाएगा। तो गैस का हीट कम करके कम से कम पाँच मिनट तक बढ़िया सा इसको पकाना है। तब तक पकाना है जब तक इसमें से बहुत बढ़िया सा एक डो का शेप ना आ जाए। तो देखिए बढ़िया सा बहुत डो जैसा बन रहा है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि सूजी जो है बहुत ही जल्दी टाइट हो जाता है, लेकिन अच्छी तरह से इसको पकाना ज़रूरत है। तो देखिए इसका बॉल जो है परफेक्ट बन रहा है। अब इसको डो को थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देती है। ज़्यादा नहीं, दो से तीन मिनट में ये ठंडा हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, अगर बहुत ही ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो ये डो टाइट हो जाएगा। तो देखिए मैंने इस तरीके का पेड़ा जैसा बना लिया और नाइफ की हिल से मैंने ऐसा ही चीरा लगा लेती हूँ ताकि इसका एक डिजाइन बन जाएगा, देखने में भी बढ़िया सा लगेगा। आप चाहे तो नाइफ की हेल्प से भी बना सकते हैं, ऐसा फिर स्पून की हेल्प से भी बना सकते हैं। मैंने दूसरा एक स्पून से बना के दिखाती हूँ। तो ऐसा ही मैंने पेड़ा जैसा बना लिया डो से। अब देखिए स्पून के हेल्प से इसी तरीके से डिजाइन लगा लेती हूँ। बहुत आसानी से बन जाएगा, लेकिन देखने में बहुत ही बढ़िया सा लगेगा। आप चाहे तो नाइफ की हेल्प से भी बना सकते हैं, ऐसा फिर ये चम्मच की हेल्प से भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने पूरा बना लेती हूँ। इस तरीके से मैंने पूरा बना लिया। आप इसको चाहे तो स्टीम भी कर सकते हैं। स्टीम करने से भी ये बहुत बढ़िया सा टेस्ट होता है, लेकिन मैंने इसको फ्राई करूँगी। तो फ्राई करने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया। ऑयल का टेम्परेचर जो है मीडियम है। अब इसको फ्राई करना है। अगर ऑयल का क्वांटिटी ज़्यादा लेंगे तो क्या करना है, बहुत ज़्यादा एक साथ में फ्राई कर सकते हैं, लेकिन कम तेल में भी बढ़िया सा फ्राई हो जाएगा। गैस का हीट मीडियम रखना है, कम हीट में इसको मतलब कम गरम तेल में इसको फ्राई नहीं करना है। अगर आपके पास ताल अवेलेबल नहीं है, ऐसा फिर आप ताल खाना पसंद नहीं करते हैं, तो सीजन में जब गर्मी के मौसम में आम मिलता है, आम को भी ऐसे इस तरीके से पल्प निकाल लेना है और ऐसे ही सेम प्रोसेस में बनाना है। रियली आम से भी बहुत बढ़िया सा बनता है। ताल से भी बना सकते हैं, ऐसा फिर आम से भी बना सकते हैं गर्मियों के सीजन में। और आप चाहे तो इस रेसिपी को केला से भी बना सकते हैं, क्योंकि केला पूरा साल भर मिलता है। अलग अलग टेस्ट होगा, क्योंकि ताल का टेस्ट अलग होता है, आम का टेस्ट अलग होता है और केला का टेस्ट अलग होता है। लेकिन रियली सच मानी आम से भी बहुत बढ़िया सा बनता है और केला से भी परफेक्ट बनेगा। केला को भी इस तरीके से मिक्सी में पीस लेना और ऐसा ही पाल बना लिया।
और ऐसा ही इंग्रेडिएंट्स डाल के, ऐसा ही डिज़ाइन डाल के बनाएँगे तो केला से भी बहुत बढ़िया सा ये वाला रेसिपी बनता है। तो देखिए धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज हो रहा है, लेकिन थोड़ी टाइम लगेगा क्योंकि इसको ऊपर तक बहुत crispy करना है। अंदर थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा लेकिन ऊपर crispy करना है तो ऐसा ही टाइम लेकर इसको फ्राई करना है। तो देखिए कितना बढ़िया सा मस्त इसका कलर आ गया और परफेक्ट ये crispy भी बन गया। इसको मैंने निकाल लेती हूँ। दूसरा बैच भी इसी तरीक़ा से फ्राई कर लेंगे। एक बैच फ्राई करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा तो मैंने इसी तरीक़ा से फ्राई कर रही हूँ। मैंने तोड़ के भी दिखाऊँगी और देख के तो पता लग गया कितना crispy बनी है। रियली देखने में जितना ही सुंदर है, खाने में बढ़िया सा टेस्टी लगता है। बारिश के मौसम में मिलता है ताल फल। अगर मार्केट में मिलेगा तो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। I hope सबको बहुत पसंद आएगा। अगर आप और भी ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो क्या करना है, इसको थोड़ा सा चाशनी में भी डाल सकते हैं।
और ये वाला जो रेसिपी है मतलब दो दिन तक ख़राब नहीं होगा, ज़्यादा दिन नहीं रख सकते, लेकिन दो दिन तो बहुत बढ़िया सा रह जाएगा।
ऐसा फिर ऊपर से थोड़ा सा शुगर पाउडर डाल के भी सर्व कर सकते हैं। थोड़ा सा शुगर पाउडर डाल के इसको सर्व करेंगे तो देखने भी बहुत ही बढ़िया सा लगेगा।
सो फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो पसंद आया।
कलर भी देखिए कितना मस्त और परफेक्ट है। दोनों तरफ अच्छी तरह से फ्राई हो गया और ज़्यादा ऑयली भी नहीं होगा। चलिए फिर अब तोड़ के भी दिखाते हैं। तो ऊपर बहुत crispy है, अंदर देखिए कितना सॉफ्ट है। अंदर का टेक्सचर भी मैंने दिखाती हूँ तो देखिए अंदर तक बहुत बढ़िया सा ही फ्राई हो गया। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूले ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे। Bye bye.